हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज बिहारी जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ, तो चलो मैं शुरू करती हूँ। मरत प्यास पिंजरा परयौ, सुवा समय के फेर, आदर दे दे बोलियत, बायस बलि की वेर। सबसे पहले शब्दार्थ देख लीजिए। मरत का मतलब होता है मर रहा है, परयो मतलब पड़ा हुआ, और सुबह का मतलब होता है तोता, आदरू मतलब आदर या मान सम्मान, बोलियत मतलब बुलाते हैं या पुकारते हैं, और बायस का मतलब होता है कौआ, बलि का मतलब होता है श्राद्ध के अन्न में से निकाला हुआ कौए का भाग, और समय के फेर का मतलब है बुरा वक्त आने पर, बेर का मतलब है अवसर पर। इस दोहे में बिहारी जी ने बताया है कि संसार मतलब के लिए प्रेम करता है, स्वार्थ के लिए प्रेम करता है। समय के अनुसार लोगों के व्यवहार में बदलाव आता है। अपनी इस बात को उन्होंने कौए और तोते के उदाहरण से समझाया है। अब इस दोहे का भावार्थ देख लीजिए। कवि बिहारी जी कहते हैं कि जब समय बुरा आता है तो वह तोता जिसे कभी प्यार से पाला गया था वह पिंजरे में पड़ा प्यासा मरता रहता है, पर पूर्वजों के श्राद्ध का समय आने पर लोग कौए को आदरपूर्वक बुलाते हैं और भोजन देते हैं। धन्यवाद।